खुद से जूट बोलना दूसरों से जूट बोलने से भी जाइदा खतरनाक है Hello Everyone, मैं आपकी दोस्त पुश्पा आपके लिए यूनिक डिजाइन लेके आई हूँ इस डिजाइन से आप स्कार्फ, जैकेट, सॉल बना सकते हैं फ्रंट से ये देखने में ऐसे लगता है, बैक से ये इस तरह से बन के आता है मिन्स दोनों तरब से ये इक्वल देखने में लगता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इस डिजाइन को कैसे बनाय जाता है इस डिजाइन को बनाने के लिए इवेन नमबर में चेन लेंगे टू के मल्टिपल में टू, फोर, सिक्स, एट इस तरह से तो फर्स्ट स्लिप नूट लगाके एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारह, बारह तो यह 12 चेन लेके मैं डिजाइन बना रही हूँ आप प्रोजेक्ट के एकॉर्डिंग चेन लेंगे जैसे सकार्प लेंगे तो सकार्प के माप से 50, 52, 54 इस तरह से चेन लिए जाएंगे सॉल के लिए इससे जादे लिए जाएंगे तो चेन जब हम लें तो इवे नमबर में जाएंगे बाद हम बॉडर बनाएंगे तो फर्स्ट चेन जो है उसको स्किप करते हुए सेकेंड चेन में सिंगल क्रोश्या बनाएंगे इस तरह से सिंगल क्रोश्या बनाते वे प्रते एक चेन में इस रो को पूरा करेंगे प्रते एक चेन में डालते वे इसे कंप्लीट करना है बहुत ही आसान है और लुक वाइस देखने में भी अच्छा लगता है तो इस तरह से बॉर्डर तयार करेंगे अब लास्ट में हम दो चेन लेंगे एक दो दो चेन लेते वे टर्न लेंगे टर्न लेने के बाद फर्स्ट चेन में इस तरह से एक बार लुक निकालेंगे फिर उनको क्रोशे पे लेते हुए दूसरी बार फिर उनको क्रोशे पे लेते हुए तीसरी बार इस तरह से बनाते हुए इसको बंद करेंगे एक चेन लेंगे अब एक chain skip करेंगे दूसरे chain में बगर crochet पे उन लपेटते हुए first time इस तरह से फिर दूसरी बार तीसरी बार और इसको बंद कर देंगे फिर एक chain लेंगे यही process है यहां तक हमें बनाना है एक chain skip करके एक chain skip किया दूसरे chain में तीसरे में इसको इस तरह से बंद किया एक chain करने मदे इसाए हुए पाई लेंपरे तूसरे इसाë be यह है नहे वो मेरा आएओा कर दूसरे लास्ट में दो चेन, फिर टर्न लेंगे, अब ये जो इस्पेस है, इसमें हमें डिजाइन बनाना है, तो पहले एक बार, फिर उन कुरोशा पे लेते हुए दूसरी बार, फिर उन कुरोशा पे लेते हुए तीसरी बार, और इन सब को एक साथ बंद करेंगे, एक चेन लेंगे, अगेन यही प्रोसेस है, करें तीस करेंगे बढसितित झाल, और है, यही bisher है व्राइद करेंपे लार, व्राइद हैं। लास्ट में दो चेन, एक, दो, तो यही रिपीटेशन है, इसी को हम रिपीट करते जाएंगे, एक वर मैं और बना के दिखाते हूँ, झाले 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 झा प्राइब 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 तो यह इस तरह से बन के आएगा बहुत ही आसान है बनाएंगे तो और भी आसान लगेगा अब इस तरह से एंडिंग कैसे करना है प्रोजेक्ट जब कम्प्लीट हो जाएगा तो हम यह बॉर्डर बनाएंगे तो टर्न लेंगे दो चेन दो चेन लेने के बाद फर्स्ट चेन में सिंगल क्रोश्या बनाएंगे फिर सेकेंड इस तरह से एक एक जो यह फ्लावर बना हुआ है इसमें दो दो चेन हमें लेना है तो एक इस जगह पे फिर अगेन विल्कुल क्लियर दिख रहा है चेन तो इस तरह से बनाते हुए एंड करेंगे सिंगल क्रोश्या बनाते हुए लास्ट में यह जो डबल चेन लिया जाता है उसमें डालते हुए सिंगल क्रोश्या बनाएंगे इस तरह से यह कम्प्लीट होगा यह सीधा सीधा बनेगा और एक चेन लेते हुए इसे बन करेंगे तो यह कम्प्लीट हो गया स्कार्फ मतलब बनाएंगे तो स्कार्फ में ही इसकी जूरत होगी जैकेट में तो सिर्ब बॉर्डर बनाके हम करेंगे कटाई होती है उसमें अब फिर हम यहाँ पे जो है जालर बनाके दोनों सेट से कम्प्लीट करेंगे आया है जैसे इक प्रोजेक्ट में ये बना रही हूं तो यह sqarf ही है तो इस तरह से लंबाई इस का देखेर के एवे नबर में और इस तरह से डिजाइएन जो है आप बनाएंगे लंबाई आप को यह डिजाइन अच्छा लगा होगा मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और सेर कीजिए मिलती हूँ एक नए डिजाइन के साथ तब तक के लिए टेक केर और गॉड ब्लेस यॉल थेंक यू